नमिश्कार मेरिचा सिंग स्वागित करती हूँ हमारे खास कारिक्रम आज की राशी फल में आज बताएंगे कि आपका दिन कैसा बीतने वाला है पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपायों को करके आप परिशानियों जे चुटकारा पा सकते हैं तो जलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास जो आज का राशी फल मेश राशी अपने प्रते कारे को समझदारी पूर्वक करें सामाजिक कतिविद्यों में अधिक भाग लेने से आपका सामाजिक इस्तर बढ़ेगा कोई लंबी यात्रा वा ये विदेश यात्रा पर भी जा सकते हैं उपाय घर में बनी पहली रोटी गाएं को खिलाएं ग्रिशब राशी आपके लिए शुक्र के गोचर के अनुसार सामानी लाब उन्नती कारक रहेगा अपनी आविश्यक्ताओं को अधिक ना बढ़ने दे समाज में मान प्रतिष्ठा के प्रती सचेत रहें उपाय सौफ पानी में डाल कर स्दान करें मिथुन राशी व्यापार में आपकोई जोखिम पूर्ण एवं साहसिक निर्ने ले सकते हैं जोसे व्यापार में उन्नती के साथ लाब होका उपाय सूरे भगवान को जलचड़ाएं तथा गेहुं का दान करें करक राशी महत्वपूर्ण कारे में विग्न बाधाएं आएंगी अपनी समस्याओं को अधिक समय तक ना बढ़ने दे उनका शीग्र समधान करने का प्रयास करें उपाय एक ओपल रतन चांदी में बनवाकर धारन करें सिंग राशी व्यर्थ भागदोर अधिक रहेगी कारिशेत्र में जूटे आरोप के कारण कारिशेत्र से निकाला जा सकता है नौकरी में अंचाही जगा स्थानांतरन फूगा उपाय गाएं को चने की डाल खिलाएं कन्या राशी अध्यन अध्यापर में अभिरूची कम होगी विध्यार्थियों को तक्नीकी शिक्षा ग्रहन करने हे तुग घर से दूर जाना पड़ेगा कारे में मन लगाने का प्रयास करें उपाय दूद वाला हल्वा बनाए तुला राशी विरोधी पक्षाप की कमजोरी का लाब उठाने का प्रयास करेंगे अपनी भावनाओं को सकरात्मत दिशा प्रदान करें व्यावसाइक समस्याओं के प्रती जागरूप रहने की आविश्यकता रहेगी उपाय नर्मदेश्वर शिवलिंग पर जल अभिशेक करें व्रिश्यक राशी घर परिवार में कोई सुखत घटना घट सकती है व्यावसाइक शेत्र में सनलगन व्यक्ति को व्यापार में योजनाबद रूप से कारे करने से सफलता प्राप्त होगी उपाय बेंगन मूल जल में डाल कर स्नान करें धनू राशी एकाएक महमान परिशान कर सकते हैं माता से व्यर्थ विवाद हो सकता है भूमी संबंधी कारे में किसी विरूधी के कारण विग्ना आ सकता है उपाय तेल या शराप 43 दिनों तक प्राताहकाल धर्थी पर गिराएं मकर राशी सुक सुविधा में व्रिधी होगी मन पसंद एवं स्वादिष्ट भूजन प्राप्त होगा माता से धन एवं उपहार प्राप्त होगे उपाय श्रीगनेश जी को पीले फूल और दुर्वा घास चढ़ाएं कुम्ब राशी शत्रू पक्ष अपनी कमजोरी का लाब उठाने का प्रयास करेंगे सामाजिक तंत्र के प्रती सजग रहें तर्ख वितर्ख से बचें अपनी उपर भरोसा रखे उपाय बहते पानी अनदी में गुड़ प्रवाहित करने से सूरे का शुक प्रभाव प्राप्त होगा मीन राशी परिवार में अकारण वाद विवाद हो सकता है पैतरक धन संपत्ती को लेकर बात मुकदमे तक पहुँच सकती है जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सामित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दन्चारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे ये से लिए भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाँ